Hello students, welcome to Eduauraa. First of all, I would like to introduce myself, Shashank Pathak, faculty of history. Dear students, आज प्राचीन इतिहास विषय के अंतर्गत जिस महत्वपूर्ण सेगमेंट पर परिचर्चा करेंगे, जिस महत्वपूर्ण टॉपिक पर बात करेंगे, वह प्राचीन इतिहास में स्वर्णिम युग के रूप में जाना जाता है। जी हां, मैं बात कर रहा हूं गुप्त साम्राज्य की। समुद्रगुप्त 335 ईस्वी से लेकर के 375 ईस्वी तक गुप्त राजवंशों में जिस शासक के बारे में उल्लेख किया जाता है, इतिहास उसे समुद्रगुप्त के नाम से बुलाता है। चंद्रगुप्त प्रथम के उपरांत समुद्रगुप्त शासक बना। समुद्रगुप्त ने महापराक्रमांक, व्याघ्र पराक्रमांक, सर्वराजोक्षेता, वीणा वादक जैसी उपाधियों को धारण किया तथा कविराज की उपाधि भी धारण की। उसके इस उपाधि से आप समझ सकते हैं कि चक्रवर्ती सम्राट रहा होगा, और चक्रवर्ती सम्राट कहने में तनिक भी दोष नहीं है। उसने महापराक्रमांक, पराक्रमियों का पराक्रम, व्याघ्र पराक्रमांक, सर्वराजोक्षेता, वीणा वादक जैसे उपाधियों को धारण किया और इसके साथ ही साथ इतिहास में उसे कविराज भी कहा गया। समुद्रगुप्त ने कई प्रकार के सिक्के जारी किए, जिनमें आप देखेंगे कि उसके कुछ सिक्कों पर कांच के नाम का उल्लेख उत्कीर्ण है। कुछ इतिहासकारों का मानना है कि यह नाम भी समुद्रगुप्त का रहा होगा, जबकि कुछ का मानना है कि यह समुद्रगुप्त का भाई रहा होगा। खैर, कांच कौन था इस विवाद में हमें नहीं पड़ना है। समुद्रगुप्त ने जिन सिक्कों को जारी किया, जितने प्रकार के सिक्कों को जारी किया, उसको हम विस्तार से आगे परिचर्चा करेंगे। यहां उन महत्वपूर्ण बिंदुओं पर बात कर लेते हैं जो तथ्यात्मक हैं। समुद्रगुप्त के दरबार में अनेक दरबारी कवि के रूप में महत्वपूर्ण कवियों को स्थान दिया गया, जिनमें उसका स्वयं का मंत्री हरिषेण था। हरिषेण ने समुद्रगुप्त की विजय गाथा प्रयाग प्रशस्ति के रूप में लिखा। यह वही प्रयाग प्रशस्ति है जो पहले कौशाम्बी में था, बाद में अकबर के द्वारा इसे इलाहाबाद यानी कि प्रयागराज में स्थापित किया गया। जब कभी भी प्रयाग प्रशस्ति की बात आए तो आपको समझना है कि हरिषेण द्वारा समुद्रगुप्त की जीवन गाथा, उसकी विजय को उत्कीर्ण अगर कहीं पर कराया गया तो प्रयाग प्रशस्ति में। यह अभिलेख गद्य और पद्य दोनों भाषाओं में लिखा है, इसीलिए इस अभिलेख को या इस, इस अभिलेख के लेखन शैली को चंपू शैली के रूप में जाना जाता है। चंपू शैली का मतलब कि गद्यात्मक और पद्यात्मक दोनों एक साथ जब लिखा गया हो। प्रारंभ में यह अभिलेख कौशाम्बी में था, हमने आपको पहले ही बताया। बाद में मुगल बादशाह अकबर ने प्रयाग पर इसको स्थापित करवाया। इस अभिलेख में समुद्रगुप्त के अलावा यह भी बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है कि इस अभिलेख में समुद्रगुप्त के अलावा और किन महत्वपूर्ण व्यक्तियों के नाम का उल्लेख है, तो आप यहां पर देखेंगे अकबर, बीरबल और जहांगीर के नाम का भी उल्लेख समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति में देखने को मिलता है।
समुद्रगुप्त निसंदेह अपने समय का सबसे महान शासक था। इसने साम्राज्य विस्तार के लिए दो प्रमुख नीतियों को अपनाया और ये जो दो प्रमुख नीतियां जिस पर हम परिचर्चा करने वाले हैं, यह परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से गुप्त शासनकाल के दौरान सबसे महत्वपूर्ण भूमिका अदा करते हैं और प्रश्न बनता ही बनता है। आप उसके प्रथम नीति के बारे में आप यहां पर देख सकते हैं। प्रथम नीति उसने प्रशभोद्रण नीति को अपनाया और प्रशभोद्रण नीति जो है वह उत्तर भारत के राजाओं के साथ किया। वहीं पर दक्षिण भारत के राज्यों को विजित करने के लिए और उन राज्यों के साथ जो नीति अपनाई उसे ग्रहण मोक्षानुग्रह कहा जाता है। अब प्रशभोद्रण और ग्रहण मोक्षानुग्रह इन दोनों शब्दों को थोड़ा सा हम व्यवस्थित ढंग से आपके बीच में बता दें। प्रशभोद्रण का मतलब कि राज्य को विजित करके उसको अपने नियंत्रण में रखते हुए प्रसाद पर्यंत अपने अधिकार में रखना है, जबकि ग्रहण मोक्षानुग्रह का तात्पर्य होता है कि राज्य को जीत करके फिर उसको मोक्ष दे देना, ग्रहण करके मोक्ष दे देना। तो उत्तर के राज्यों के साथ उसने क्या किया, राज्यों को जीत करके अपने अधीन किया और दक्षिण के राज्यों को उसने क्या किया कि विजित करके उनको मोक्ष दिया। लेकिन मोक्ष का तात्पर्य नहीं है कि उन राज्यों को स्वतंत्र कर दिया। स्वतंत्रता बस इतनी थी कि वो अपने तरीके से रूल रेगुलेशन नियम कानून को फॉलो कर सकते थे, लेकिन अगर समुद्रगुप्त कोई नियम बनाएगा तो उसको सबसे पहले मानना होगा। इसके साथ ही साथ समुद्रगुप्त को कर भी देना होगा। कई बार यह प्रश्न आता है। खैर, ग्रहण मोक्षानुग्रह और प्रशभोद्रण की नीति पर हम विस्तार से परिचर्चा करेंगे, बट यहां पर मैं आपको बता दूं कि उत्तर के राज्यों को जो विजित किया वह प्रशभोद्रण और दक्षिण के राज्यों को जो विजित किया वह ग्रहण मोक्षानुग्रह की नीति पर आधारित था। इतिहासकार वी ए स्मिथ ने समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा। हालांकि इस बात में भी कई सारी महत्वपूर्ण बातों को देखा जा सकता है। ये जो पाश्चात्य इतिहासकार थे यह अपने वहां के शासकों की तुलना जब हमारे वहां के शासकों से करते थे तो सदैव अपने वहां के शासकों को श्रेष्ठ स्थापित करते थे। आप खुद इस बात को सोचिए। हालांकि यहां पर वी ए स्मिथ समुद्रगुप्त की प्रशंसा करते हैं, लेकिन इस प्रशंसा में भी कहीं न कहीं कई भाव जो कि निगेटिव भाव हैं छिपे हुए हैं। भाई, नेपोलियन कब का है, समुद्रगुप्त कब का था? नेपोलियन को आप समुद्रगुप्त कह सकते हैं, समुद्रगुप्त को नेपोलियन कैसे कह सकते हैं? हम अपने पिता की तरह दिखते हैं, हमारे पिता हमारी तरह नहीं दिखेंगे, और दिखेंगे भी तो यह शब्द गलत होगा। तो समुद्रगुप्त जो है, आप नेपोलियन को कह सकते हैं कि नेपोलियन समुद्रगुप्त की तरह दिख रहा है या दिखता है या दिखता था। समुद्रगुप्त नेपोलियन की तरह नहीं दिखेगा, समुद्रगुप्त बहुत पहले का है। तो यहां पर इस भाव को समझिए, जो पाश्चात्य इतिहासकार हैं सदैव अपने शासकों को वह आगे बढ़ाते हैं। यहां पर प्रशंसा तो समुद्रगुप्त की किया ही, लेकिन कहीं न कहीं वो भाव निकल करके नहीं आया। फिर भी इतना हमें जरूर समझना है, इतिहासकार वी ए स्मिथ का यह सेंटेंस उस समय के गुप्त शासकों में सबसे अधिक महत्ता अगर किसी को देता है तो समुद्रगुप्त को देता है।
समुद्रगुप्त के दरबार में ही प्रसिद्ध बौद्ध विद्वान वसुबंधु रहते थे। इसके साथ ही साथ समुद्रगुप्त के समय में श्रीलंका यानी कि सिंघल द्वीप के शासक मेघवर्मन के नाम का उल्लेख मिलता है, जिसने समुद्रगुप्त से अनुमति प्राप्त कर गया में बौद्ध विहार बनवाया। अपनी विजयों के उपरांत समुद्रगुप्त ने अश्वमेध यज्ञ किए, जो कि उसके अश्वमेध प्रकार के सिक्कों से स्पष्ट होता है। तो यहां पर एक बात निकल करके आई कि समुद्रगुप्त ने अश्वमेध प्रकार के सिक्कों का भी प्रचलन किया। समुद्रगुप्त के कुछ सिक्कों पर उनकी रानी दत्त देवी का चित्र अंकित है, जबकि कुछ सिक्कों पर वीणा बजाते हुए समुद्रगुप्त का चित्र का अंकन किया गया है। बहुत सुंदर वीणा वादक के रूप में समुद्रगुप्त को जाना जाता है। तो यहां पर आप समुद्रगुप्त के बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातों पर परिचर्चा की। आइए अब समुद्रगुप्त के बाद उस महान शासक की बात करते हैं जिसके नाम पर गुप्त साम्राज्य गौरवान्वित महसूस करता है और न सिर्फ गुप्त साम्राज्य बल्कि भारतीय इतिहास भी गौरवमयी गाथा को दोहराने में तनिक भी कठिनाई नहीं महसूस करता।